हेलो डियर स्टूडेंट, अब हम सेकंड पार्ट में हम बात करने वाले हैं कि कौन से फैक्टर जो हैं मुख्य रूप से हम बात करेंगे फैक्टर के बारे में, और कौन से फैक्टर मुख्य रूप से हमारे यहाँ पर भोजन पर जो सूक्ष्म जीवों की वृद्धि करते हैं। सूक्ष्म जीवों की वृद्धि करने वाले फैक्टरों के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं और उनमें सबसे पहला फैक्टर है पीएच मान। पहला फैक्टर कौन सा है? पीएच मान। दूसरा है रेडॉक्स अभिक्रिया, हम बात करें Redox potential जो है वो मुख्य रूप से हम दो फैक्टर के बारे में बात करेंगे, यानी कि ये इंटरनल इंटरनल फैक्टर हैं। कौन से फैक्टर हैं? इंटरनल फैक्टर हैं। तो अब इंटरसेसिव और एक्सट्रेसेसिव फैक्टर के बारे में सबसे पहले हम पीएच के बारे में बात करेंगे। कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म जिसकी लिमिट रेंज होती है, मुख्य रूप से हम पीएच के बारे में देखेंगे। किसके बारे में देखेंगे? पीएच के बारे में। अब देखो पीएच के बारे में कैसे देखें सर, क्या होता है पीएच के बारे में हम देखें तो एक मुख्य रूप से हम बात करें एक रेंज होती है पीएच की। इस रेंज पर कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वृद्धि होती है, किसकी कौन से रेंज के ऊपर, पीएच रेंज के ऊपर कौन सा हम बात करें माइक्रो ऑर्गेनिज्म बढ़ता है घटता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे बैक्टीरिया। बैक्टीरिया के बारे में हम बात करें तो बैक्टीरिया जो है वो मुख्य रूप से हम बात करें तो वो जो ग्रोथ करता है, ये मिनिमम रेट हो गई, कौन सी हो गई मिनिमम, और, और ये कौन सी हो गई मैक्सिमम। अब ऐसी कंडीशन में बैक्टीरिया जो है कौन सा है, पहला हम देखते हैं कौन सा देखते हैं बैक्टीरिया, कौन सा देखते हैं बैक्टीरिया। ये जो बैक्टीरिया है ये मुख्य रूप से कौन से पीएच रेंज पर सबसे ज्यादा मैं बात करूं वो ग्रो करेगा भोजन पर, फूड के ऊपर। तो इसकी जो लिमिट रेंज के बारे में बात करें, किसके बारे में बात करें, लिमिट रेंज के बारे में बात करें तो इसकी जो पीएच लिमिट रेंज होती है बैक्टीरिया की मिनिमम छह होती है और मैक्सिमम कितनी होती है, आठ होती है। यानी कि मैं बात करूं तो छह से लेकर सिक्स से एट पीएच रेंज पर, ये तो क्या हो गई मिनिमम, ये क्या हो गई मैक्सिमम। इस रेंज के ऊपर जो बैक्टीरिया है मुख्य रूप से फूड के ऊपर ग्रोथ ज्यादा करेगा। यदि फूड का पीएच मान 6 से 8 के बीच में है तो ऐसी कंडीशन में सबसे ज्यादा मैं बात करूं फूड को spoilage करेगा, खराब करेगा बैक्टीरिया, उसके लिए जो रेंज है वो क्या है, 6 से 8। यदि 8 से ज्यादा पीएच रेंज है तो वो एल्कालाइन कंडीशन हो गई, क्षारीय प्रकृति हो गई। तो मोर देन एट से ज्यादा पीएच है, मोर देन हाईली एल्कालाइन है, तो हाईली एल्कालाइन में यहां पर बैक्टीरिया ग्रोथ नहीं करेगा और हाईली एसिडिक सिचुएशन पे भी बैक्टीरिया ग्रोथ नहीं करेगा। यानी कि सिक्स से छह से कम पीएच मान, यानी कि जैसे छह से कम साढ़े चार, पांच, तीन है, हाईली एसिडिक कंडीशन में भी बैक्टीरिया ग्रोथ नहीं करेगा और हाईली एल्काइलिन कंडीशन में भी बैक्टीरिया क्या नहीं करेगा, ग्रोथ नहीं करेगा। कौन सी रेंज पर वो ग्रोथ करता है, पीएच मान जो है 6 से लेकर 8, यानी कि ये न्यूट्रल पीएच हो गया। मैनली हम बात करें 6 से लेकर 8 के बाद में ज्यादा तो हाईली एल्कालाइन भी नहीं है, हाईली एसिडिक में तो बीच के अंदर, और मोस्टली जो होता है भोजन का पीएच 6 से 8 के बीच में होता है, इसलिए बैक्टीरिया जो है वो ज्यादा क्या करता है, ग्रोथ, यानी कि हम बात करें फूड के ऊपर, भोजन सामग्री पर क्या करता है, ग्रोथ करता है। क्या करता है, ग्रोथ करता है। तो लो एसिडिक कंडीशन में जो हम बात करें, जैसे बैक्टीरिया ग्रोथ नहीं करता है और हाईली एल्कालाइन कंडीशन पर भी बैक्टीरिया ग्रोथ नहीं करता है। मोस्टली, अब मैं सभी के लिए नहीं बता रहा, मोस्टली बैक्टीरिया कई इसमें भी एब्सेंस पाए जाते हैं, अपवाद पाए जाते हैं। जनरल बैक्टीरिया जो हैं इस पीएच पर ही क्या करते हैं, ग्रोथ करते हैं, और वो पीएच रेंज क्या है, 6 से 8 पीएच रेंज है। कौन सी रेंज है, 6 से 8 पीएच रेंज है। तो ये आप लिख लेना कि mostly bacteria are growth range pH 6 से 8 रेंज जो होती है, पीएच रेंज जो होती है, उस पर ही मोस्टली बैक्टीरिया क्या करते हैं, ग्रोथ करते हैं। और 8 से ज्यादा एल्कालाइन कंडीशन है फूड की, ज्यादा 8 से ज्यादा पीएच है तो एज मोर देन 8 पीएच मान है तो वहां पर भी बैक्टीरिया ग्रोथ नहीं करेगा, बहुत कम ग्रोथ करेगा। और हाईली एल्कालाइन कंडीशन पर भी बैक्टीरिया क्या नहीं करेगा, ग्रोथ नहीं करेगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो आपको एग्जाम में पूछी जाती है। तो ये तो हो गया बैक्टीरिया के लिए, लेकिन हम बात करें जैसे कि आपने देखा होगा सॉफ्ट ड्रिंक जो होती है, सॉफ्ट ड्रिंक जो होती है वो एल्कालाइन कंडीशन की होती है। वो मुख्य रूप से हम बात करें एल्कालाइन कंडीशन की होती है, जिनका पीएच हम बात करें, जिनका पीएच जो है वो वहां पर हम बात करें तो जो जैसे कि हम बात करें फ्रूट ड्रिंक हो गई, फ्रूट ड्रिंक, या हम बात करें सॉफ्ट ड्रिंक, इनका जो पीएच मान होता है 4.5 से, यानी कि हम बात करें हाईली एसिडिक हो गया, हाई क्या हो गया, एसिडिक नेचर का हो गया। तो ऐसी कंडीशन में, ऐसी कंडीशन में यहां पर इस पर जो भी फ्रूट जो आपके सॉफ्ट ड्रिंक, फ्रूट ड्रिंक जो होती है, वहां पर बैक्टीरिया का ग्रोथ नहीं देखा गया, क्योंकि वो जो होते हैं वो एसिडिक नेचर के होते हैं, हाईली एसिडिक नेचर के होते हैं, हाईली एल्कालिक नेचर के होते हैं, तो वहां पर बैक्टीरिया की ग्रोथ नहीं देखी गई। उसके बाद में मुख्य रूप से हम बात करें आगे, ये तो हो गया किसके बारे में, मुख्य रूप से बैक्टीरिया के बारे में आपको मैंने बता दिया पीएच रेंज। लेकिन अब हम बात करेंगे दूसरा जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, यानी कि दो फैक्टर पहले हम पीएच के बारे में बात करें, लेकिन हमने किसके बारे में बात की है, अभी हमने बैक्टीरिया के बारे में बात की है। बैक्टीरिया की पीएच रेंज 6 से 8 के आसपास होती है, मिनिमम 6 और मैक्सिमम 8। इस रेंज पर बैक्टीरिया ग्रोथ ज्यादा करेगा। यदि जो भी फूड सामग्री है उसका जो केमिकल कंपोजिशन का जो पीएच मान है 6 से 8 के बीच में है, तो ऐसी कंडीशन में बैक्टीरिया क्या करेगा, ग्रोथ ज्यादा करेगा। यदि हाईली एल्कालाइन कंडीशन है, हाईली एसिडिक कंडीशन है, तो वहां पर बैक्टीरिया ग्रोथ नहीं करेगा। दूसरा हम जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म सूक्ष्म जीव पढ़ेंगे उसमें दूसरा हम देखेंगे तो दूसरा जो है मुख्य रूप से इसका स्क्रीनशॉट ले लेना बेटा, स्क्रीनशॉट ले लेना बहुत इंपॉर्टेंट है, आप स्क्रीनशॉट लेते रहो, ठीक है। अब दूसरा जो हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म पढ़ने जा रहे हैं, दूसरा जो है वो है बेटा ईस्ट। कौन सा है? ईस्ट के लिए पीएच रेंज के बारे में बात करेंगे। किसके लिए? ईस्ट के लिए। ईस्ट के लिए हम किसके बारे में बात करेंगे? पीएच रेंज के बारे में बात करेंगे, पीएच मान के बारे में बात करेंगे। तो वो जो मान मुख्य रूप से हम बात करेंगे पीएच मान के बारे में, और वो किसके लिए बात करेंगे? देखो पीएच मान, और मुख्य रूप से हम किसके लिए बात कर रहे हैं? कौन सा काजल एजेंट माइक्रो ऑर्गेनिज्म है? ईस्ट। कौन सा है? ईस्ट, सेकंड नंबर का है। और इसके लिए हम बात कर रहे हैं पीएच रेंज के बारे में, पीएच रेंज कि कौन सी पीएच रेंज पर यह मुख्य रूप से ग्रो करता है। तो मुख्य रूप से मैं बात करूं तो यहां पर जो है 2 से 8.5, यानी कि बहुत ज्यादा एसिडिक हो और बहुत ज्यादा एल्कालाइन, यानी कि 2 से लेकर मैं बात करूं 2.5 पीएच रेंज मान। अब बैक्टीरिया से ज्यादा पहले कौन ग्रोथ करेगा? बैक्टीरिया के लिए तो 6 एंड 8 न्यूट्रल पीएच होता है, लेकिन हाईली एसिडिक कंडीशन में, हाईली एसिडिक कंडीशन में आपको ईस्ट और मोल्ड क्या करते हैं, फूड को क्या करते हैं, ज्यादा खराब करते हैं। क्यों? क्योंकि उनका ये हाईली एसिडिक नेचर पर भी करेंगे और हाईली एल्काइलिन नेचर पर भी, इस पीएच रेंज पर भी ये फूड को क्या करते हैं, डैमेज करते हैं। इनकी पीएच रेंज जो होती है ईस्ट के लिए पीएच मान जो होता है 2 से 8.5, तो 8.5 हाईली एल्कालाइन नेचर हो गया। अब इसी के बीच में रहता है फूड, तो बैक्टीरिया से ज्यादा कौन खराब करेगा पीएच मान के हिसाब से देखें हम तो मोल्ड, और सबसे ज्यादा मोल्ड करेगा, उसके बाद में ईस्ट और उसके बाद में बैक्टीरिया। तो यहां पे हम देखें पीएच रेंज के बारे में, तो यहां पर जो पीएच रेंज दिखाई दे रही है आपको, वो आपको यहां पर ये बहुत ज्यादा एसिडिक हो गया, ये बहुत ज्यादा क्या हो गया, एसिडिक नेचर।
एसिडिक नेचर और ये मुख्य रूप से एल्काइलिन नेचर हो गया। तो एसिडिक नेचर और एल्काइलिन नेचर जो है ये मुख्य रूप से आपको हो गया। तो ईस्ट जो है उनका जो पीएच रेंज होता है वो पीएच रेंज कितना होता है, 2 से 8.5 के बीच में होता है। इस रेंज पे मोल्ड जो होता है फूड सामग्री को ज्यादा नुकसान पहुंचाता है। कितना रेंज पीएच रेंज हो गया, वो पीएच मान मैंने आपको बता दिया है कि मुख्य रूप से बैक्टीरिया कौन से पीएच पे ग्रोथ करता है, ईस्ट कौन से पीएच, पीएच पर ग्रोथ करता है। अब तीसरा, तीन ही तो मैंने बताया था, एक तो बैक्टीरिया और एक फंगस, जिसमें मोल्ड और ईस्ट बताया था। ये मेनली तीन ही है, बहुत सारे होते हैं ऐसे तो, लेकिन मेनली जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं उन्हीं के बारे में हम क्या कर रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं। तो ये आपको ईस्ट के बारे में मैंने बता दिया है। अब मैं बात करूं आगे वाला जो हमारा है फंगस में, दूसरा है मोल्ड्स। मोल्ड्स जो हैं उसके बारे में बात करेंगे। किसके बारे में बात करेंगे, पीएच रेंज मोल्ड्स के बारे में बात करेंगे। किसके बारे में, मोल्ड्स के बारे में। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो या लिख लो अपनी नोटबुक में, लिख लो बेटा नोटबुक में, बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, नोटबुक में लिखोगे तो ही मजा आएगा, जबरदस्त तरीके से मजा आएगा, ठीक है। तो यहां पे ईस्ट के बाद में हम बात करने वाले हैं दूसरा जो है वो दूसरा हम यहां पर देख लेते हैं, यहां पर ही लिख लेते हैं मोल्ड्स। तीसरे नंबर का कौन सा है, मोल्ड्स। अब इस मोल्ड्स के लिए जो पीएच मान देखेंगे, क्या देखेंगे, पीएच मान, क्या देखेंगे इसके लिए जो पीएच मान देखेंगे वो पीएच मान कितना होता है। पीएच मान याद रखना कि कौन से पीएच मान पर यह मुख्य रूप से नुकसान पहुंचाता है। तो ये सभी फूड मटेरियल को मोल्ड, याद रखना एक चीज, क्योंकि ये जो इसकी जो रेंज होती है, रेंज होती है 1.5 से लेकर 8.5 के बीच पीएच रेंज होती है। और जितने भी फूड मटेरियल जो उपलब्ध फूड मटेरियल होते हैं उनका पीएच मान भी 1.5 से 8.5 के बीच में ही रहता है। इसलिए ज्यादातर फूड मटेरियल को खराब करने वाला माइक्रो ऑर्गेनिज्म कौन सा है, मोल्ड्स, जो एक प्रकार का क्या है, फंगस है। ये ज्यादातर जो भी फूड मटेरियल होता है, फूड भोजन सामग्रियां होती है, क्योंकि भोजन ज्यादातर भोजन सामग्रियां इसी रेंज पे होती हैं। क्योंकि हम बात करें हाईली एसिडिक नेचर के जो भोजन होते हैं उनको हम बॉडी के अंदर कंज्यूम नहीं हो पाते हैं, हाईली एल्काइन लेवल के जो भोजन होते हैं उनको हम बॉडी कंज्यूम नहीं कर पाती है। इसलिए इसी रेंज पर जो होते हैं मोस्टली जितने भी फूड होते हैं इसी रेंज पर होते हैं। और सबसे ज्यादा ईस्ट और बैक्टीरिया, इनसे भी ज्यादा सबसे ज्यादा फूड को सबसे पहले कौन खराब करेगा, पीएच मान के हिसाब से, पीएच मान के हिसाब से सबसे ज्यादा मोल्ड्स करेगा, क्योंकि ये हाईली एसिडिक नेचर का है। क्या है, हाई एसिडिक नेचर का है। और यहां पर और यहां पर ये हाईली क्षारीय प्रकृति का है, कौन सी, एल्कालाइन या क्षारीय प्रकृति का है। तो ऐसी कंडीशन में यहां पर हम देखें तो मोल्ड्स खराब कंज्यूम नहीं कर सकते। हम बात करें तो सभी, मैं बात करूं ज्यादातर फूड कंज्यूम नहीं कर सकते। देखो अब हाईली मैं बात करूं, यदि इसका पीएच यदि हम बात करें 8.5 से ज्यादा हम बात करें मुख्य रूप से पीएच है तो वहां पर मोल्ड की ग्रोथ नहीं होगी। और यदि हम बात करें सॉरी इसकी ईस्ट की ग्रोथ नहीं होगी। और हम बात करें मोल्ड की 1.5 से कम पीएच मान, यानी कि हाईली एसिडिक, यानी कि एक पीएच व 0.5 एसिड पीएच, तो वहां पर यदि रेंज होगी तो वहां पर क्या ग्रोथ नहीं करेगा, हाईली एसिडिक होना चाहिए, वहां पर मोल्ड्स ग्रोथ नहीं करेगा। और ऐसा कोई फूड नहीं है जिसका पीएच 0.5 हो या एक पीएच हो, ऐसा कोई फूड नहीं है। इसलिए मोस्टली जो फूड होते हैं उन पर सबसे ज्यादा ग्रोथ करता है, उनको मोस्टली फूड मटेरियल को सबसे ज्यादा खराब कौन करता है, मोल्ड्स करता है, क्योंकि उसकी पीएच रेंज 1.5 से 8.5 के बीच में। और यदि पीएच मान 8.5 से ज्यादा है तो एल्काइलिन कंडीशन में ज्यादा रखा है आपने, तो ऐसी कंडीशन में वहां पर मोल्ड्स की वृद्धि नहीं होती है। और दो से कम है वहां पर पीएच मान ईस्ट की, तो मुख्य रूप से ईस्ट और मोल्ड जो है highly alkaline highly acidic nature pH होता है, हाईली एल्काइलिन नेचर होता है, और ये दोनों बैक्टीरिया से ज्यादा फूड को क्या करते हैं, खराब करते हैं। तो रेंज पूछे आपको पीएच मान के हिसाब से तो सबसे ज्यादा मोल्ड करेगा, सीक्वेंस पूछे आपको सबसे ज्यादा कौन करेगा, मोल्ड, उसके बाद में ईस्ट, और उसके बाद में बी का मतलब हो गया बैक्टीरिया। तो पीएच मान के हिसाब से, किस मान के हिसाब से, पीएच मान के हिसाब से जो कंपोजिशन बना हुआ है फूड मटेरियल में, पीएच के हिसाब से यदि कोई फूड मटेरियल जो फूड सामग्री है उनका पीएच 6 से 8 के बीच में है तो वहां पर किसका ग्रोथ ज्यादा होगा, बैक्टीरिया का। और यदि हम बात करें ईस्ट का पीएच मान कितना होता है, 2 से 8.5 के बीच में किसी फूड सामग्री का पीएच मान है तो वहां पर ईस्ट वृद्धि करेगा। और यदि हम बात करें तो तीसरे नंबर पर सबसे ज्यादा किसकी वृद्धि होगी, मोल्ड्स की होगी, क्योंकि वहां पर हाईली एसिडिक नेचर का है और हाईली एल्काइलिन नेचर का है, तो 1.5 से 8.5 के बीच में। तो इस तरीके से मैंने आपको पीएच मान के हिसाब से मैंने आपको बता दिए हैं कौन सा फूड किस तरीके से नुकसान पहुंचाता है। I hope कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, वीडियो को आराम से बाद में भी रिवाइज कर से देख सकते हो, ठीक है। आगे हम बात करने वाले हैं, आगे हम जो बात करने वाले हैं वो रेडॉक्स अभिक्रिया के बारे में बात करने वाले हैं। किसके बारे में बात करने वाले हैं? रेडॉक्स अभिक्रिया के बारे में बात करने वाले हैं कि जो रेडॉक्स अभिक्रिया है वो आज हम दो ही फैक्टर पढ़ेंगे और उसके बाद में अगली क्लास में दो फैक्टर पढ़ेंगे। तो आगे हम बात करने वाले हैं रेडॉक्स अभिक्रिया के बारे में। किसके बारे में? जब तक आप क्या इसका क्या ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो, क्या ले लो, इस स्क्रीनशॉट ले लो।
ठीक है, तो यहां पर आप हम बात करने वाले हैं किसके बारे में, रेडॉक्स अभिक्रिया के बारे में। तो यहां पर आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब हम आगे इस स्लाइड में हम जो अगला जो हमारा जो है वो किसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं, रेडॉक्स अभिक्रिया के बारे में पढ़ने वाले हैं। रेडॉक्स जो है वो, ठीक है, यानी कि हम बात करने वाले हैं किसके बारे में बेटा, आप अब हमारा अगला जो कारक है उस अगले कारक के बारे में हम बात करने वाले हैं। वो जो कारक होगा वो कौन सा होगा, वो कारक होगा हमारा Redox potential या रेडॉक्स अभिक्रिया। PH मान हमने देख लिया। अगला जो फैक्टर है रेडॉक्स अभिक्रिया, दूसरा फैक्टर है बेटा। और इस रेडॉक्स को हम ऐसे लिखते हैं बेटा, कैसे लिखते हैं, रेडॉक्स, रेडॉक्स लिखते हैं। क्या लिखते हैं, रेडॉक्स लिखते हैं। अब रेडॉक्स के बारे में हम बात करें तो रेडॉक्स जो लिखते हैं, इसमें Redox potential के बारे में बात करें तो रेडॉक्स का क्या मतलब होता है, रेडॉक्स रिएक्शन होती है भोजन के अंदर। जितना भी फूड मटेरियल होता है उसमें ऑक्सीडेशन और रिडक्शन की क्रिया पाई जाती है। जैसे फोटोसिंथेसिस होता है ना, उसी तरीके से ऑक्सीडेशन और रिडक्शन होता है। उसके बेस पर भी बैक्टीरिया क्या करते हैं, ग्रोथ करते हैं। क्या करते हैं, ग्रोथ करते हैं। तो यहां पर आपको इस रेडॉक्स का अर्थ यहां पर देखो, इसका आर ई का मतलब हो गया रिडक्शन, आर ई का मतलब क्या हो गया, रिडक्शन, यानी कि अपचयन। अपचयन का मतलब क्या होता है, अपचयन का मतलब होता है रिमूवल ऑफ O2, यानी कि ऑक्सीजन का हटना और इलेक्ट्रॉन का जुड़ना। यानी कि मैं बात करूं, इसका हम बात करें तो इसका क्या मतलब होता है, इसका मतलब होता है, यहां पर हम देखें तो इसका मतलब यह होता है कि यहां पर रिमूव होगी, कौन होगी, removal of O2 and add of electron, add of electron, तो उसे क्या कहते हैं, रिडक्शन कहते हैं, अपचयन कहते हैं। उसके बाद में OX का मतलब क्या होता है, OX का मतलब, OX का मतलब होता है ऑक्सीकरण। OX का मतलब क्या होता है, ऑक्सीकरण। क्या होता है, ऑक्सीकरण। और ऑक्सीकरण का मतलब क्या होता है, ऑक्सीडेशन। क्या होता है, ऑक्सीडेशन। और ऑक्सीडेशन का मतलब होता है add of O2, add of O2, oxygen का जुड़ना, एंड रिमूवल, उल्टा हो जाएगा बेटा, रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रॉन, रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो यहां पर ऑक्सीकरण और अपचयन की क्रिया होती है। क्या होती है? ऑक्सीकरण और अपचयन की क्रिया होती है। तो यहां पर सबसे कोई भी फूड एक इलेक्ट्रॉन को लॉस करेगा तथा तो वहां पर एक इलेक्ट्रॉन जो जो कोई फूड एक इलेक्ट्रॉन को लॉस करेगा और वहां पर ऑक्सीजन जहां जाकर ऐड करेगा, यानी कि कोई भी भोजन सामग्री से एक इलेक्ट्रॉन को लॉस करेगा तो इलेक्ट्रॉन को लॉस करेगा वो तो क्या कराएगा? ऑक्सीकरण। और जहां जुड़कर, यानी कि मैं बात करूं यहां पर ये एक ब्रेड है और इस ब्रेड से एक इलेक्ट्रॉन क्या निकला निकला है, रिमूव ऑफ इलेक्ट्रॉन निकला है और यहां पर जाकर ऐड हुआ है। इस ऐड होने की कंडीशन को क्या बोलते हैं? रेडॉक्स अभिक्रिया या Redox potential बोलते हैं। इसके हिसाब से हम बात करें तो इसको हम क्या करते हैं, Redox potential डिपेंड करता है फूड के रासायनिक केमिकल पर, यानी कि रेडॉक्स जो अभिक्रिया या Redox potential है वो डिपेंड किस पर करेगा, ये किस पर डिपेंड करता है, ये मुख्य रूप से हम बात करें ये जो रेडॉक्स अभिक्रिया जो होगी वो किस पर डिपेंड करेंगी, जो भोजन सामग्री है, फूड मटेरियल है, भोजन सामग्री पर डिपेंड करता है। किस पर? भोजन सामग्री के रासायनिक, भोजन सामग्री के रासायनिक संगठन पर डिपेंड करता है, कंपोजिशन पर डिपेंड करता है, संगठन पर पर डिपेंड करता है। किस पर डिपेंड करता है? संगठन पर डिपेंड करता है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि जो, जो भी हम बात करें और इसको किससे डिनोट करते हैं, इसको जो डिनोट करते हैं ई ऊपर एन, यानी कि ई और एन से रेडॉक्स, हम बात करें Redox potential या रेडॉक्स अभिक्रिया को ई एन के द्वारा दर्शाते हैं। अब इस ई एन की वैल्यू के हिसाब से पॉजिटिव है या नेगेटिव है, पॉजिटिव है या नेगेटिव है, तो इसके हिसाब से हम क्या करते हैं, इसको हम क्या करते हैं, देखते हैं। तो एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, एक बार इसको वापस मैं आपको समझा देता हूं। जैसे जैसे कि रेडॉक्स अभिक्रिया एक प्रकार से इफेक्टिंग कारक है। तो रेडॉक्स का अर्थ बताया कि एक भोजन के अंदर उसके रासायनिक संगठन के हिसाब से उस पर अभिक्रिया होती है। जैसे फोटोसिंथेसिस में रेडॉक्स अभिक्रिया होती है, उसी तरीके से भोजन में भी रेडॉक्स अभिक्रिया या Redox potential होता है, ऑक्सीकरण और अपचयन। अब मैंने बताया सर ऑक्सीडेशन क्या होता है, यदि कोई ऑक्सीजन की उपस्थिति में ऑक्सीजन ऐड हो रही है और वहां पर इलेक्ट्रॉन निकल रहा है तो वो तो हो गया। तो ऑक्सीडेशन जो भी बैक्टीरिया करते हैं, जो भी बैक्टीरिया ऑक्सीडेशन करेंगे, ऑक्सीकरण करेंगे, जहां पर O2 होगी और इलेक्ट्रॉन को रिमूव करेंगे, उन बैक्टीरियो का EN value याद रखना है, वहां पर उन बैक्टीरियो की EN value जो होती है वो पॉजिटिव होती है। क्या होती है? पॉजिटिव होती है।
तो ऐसे कौन से बैक्टीरिया हैं जो O2 की उपस्थिति में रहते हैं, वो एरोबिक बैक्टीरिया है, वायवीय बैक्टीरिया जैसे स्यूडोमोनास और बेसिलिस, एक डायग्राम के माध्यम से बताऊंगा। और ऐसे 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 भोजन सामग्री जहां पर एनारोबिक कंडीशन में जो बिल्कुल बंद होते हैं, वैक्यूम में लिपटे होते हैं, जहां पर ऑक्सीजन की उपस्थिति नहीं होती है और वहां पर एक इलेक्ट्रॉन ऐड होते रहते हैं, उनकी ईएन वैल्यू जो होती है, रेडॉक्स पोटेंशियल वैल्यू जो होती है, ईएन वैल्यू क्या होती है, नेगेटिव होती है। तो जिनका ईएन वैल्यू पॉजिटिव होता है वो भोजन पर वायु स्थिति में एरोबिक बैक्टीरिया होते हैं जो नुकसान करेंगे, और जिनका ईएन वैल्यू नेगेटिव होता है जैसे कोलेस्ट्रीडियम, वो क्या करेंगे, वो भी नुकसान पहुंचाते हैं। तो रेडॉक्स अभिक्रिया के हिसाब से भी ये इफेक्टिंग कारक हैं। तो आप इसका इस, और किस पर डिपेंड करता है, भोजन सामग्री की रासायनिक संगठन पर। जो भोजन सामग्री है उस भोजन सामग्री का जो रासायनिक संगठन है उस पर डिपेंड करेगा कि ये कितना खराब करेगा, रेडॉक्स अभिक्रिया कितनी खराब करती है, कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म कितने देर तक उस पर खराब करेगा, किस लेवल किस तरीके से इलेक्ट्रॉन त्यागेगा, ऑक्सीजन रिमूव करेगा, रेडॉक्स अभिक्रिया यानी कि रिडक्शन होगा, अपचयन होगा, वो डिपेंड करता है उसके केमिकल कंपोजिशन पर कि इसमें रेडॉक्स अभिक्रिया में ऑक्सीडेशन हो रहा है या अपचयन हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है या अपचयन हो रहा है। नेक्स्ट हम बात करें, नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं। अब देखो नेक्स्ट, ये आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। स्क्रीनशॉट लेने के बाद में हम नेक्स्ट हम बात करते हैं, अगले हम एक डायग्राम के माध्यम से आपको बताने की कोशिश करेंगे, एक डायग्राम के माध्यम से हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। तो डायग्राम के माध्यम से हम आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। अब एक डायग्राम के माध्यम से हम आपको बताने की, देखो डायग्राम के बेस पे हम बता रहे हैं आपको। देखो यहां पर देखते हैं, एक मुख्य रूप से हम ले लेते हैं, एक ब्रेड का टुकड़ा ले लेते हैं। क्या ले लेते हैं, एक ब्रेड का टुकड़ा ले लेते हैं। और इस ब्रेड के टुकड़े के ऊपर आपने देखा होगा कि ब्रेड के टुकड़े के ऊपर हम बात करें, इसको ओपन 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 यानी कि ये बाहर की तरफ, मतलब वायुमंडल एनवायरमेंटल, ओपन एनवायरमेंटल के अंदर हमने वायुमंडल के अंदर बाहर की तरफ इसको रख दिया, ब्रेड को क्या कर दिया, रख दिया है। यानी कि हम बात करें ब्रेड को ओपन कंडीशन में हमने रख दिया, ओपन कंडीशन में हमने क्या रख दिया, रख दिया। अब देखो आपको एक डायग्राम के माध्यम से आपको बता रहा हूं, ओपन कंडीशन में रख दिया।
यानी कि खुली अवस्था में रख दिया। कौन सी अवस्था में रख दिया? खुली अवस्था में। अब खुली अवस्था में क्या हो रहा है, यहां पर जो खुली अवस्था में है तो ऑक्सीजन वायुमंडल में खुली अवस्था में ऑक्सीजन का प्रेजेंट होता है, ऑक्सीजन क्या होती है, उपलब्ध होती है। तो ऐसी कंडीशन में यहां पर हम देखें तो यहां पर O2 क्या हो रही है, ऑक्सीजन क्या हो रही है, इस ब्रेड पर ऐड हो रही है। क्या हो रही है, ऐड हो रही है। और यहां से ऐड ऑक्सीजन ऐड होने के बाद में यहां पर इलेक्ट्रॉन क्या हो रहा है, रिमूवल, इलेक्ट्रॉन क्या हो रहा है, रिमूवल। तो ऐसी कंडीशन में यहां पर क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन अर्थात ऑक्सीकरण हो रहा है। तो ऑक्सीकरण यानी कि हम बात करें ऑक्सीकरण हो रहा है, तो ऑक्सीकरण होने वाले जो भोजन सामग्री पर ऑक्सीडेशन करने वाले बैक्टीरिया कौन से हैं, वो बैक्टीरिया कहलाते हैं वायुवीय बैक्टीरिया। क्या कहलाते हैं वो, वायुवीय बैक्टीरिया कहलाते हैं। यानी कि दो प्रकार के होते हैं बैक्टीरिया, एक तो वायुवीय बैक्टीरिया होता है और वायुवीय यानी कि एरोबिक बैक्टीरिया बोलते हैं। जैसे उदाहरण के रूप में हम बात करें तो जैसे कि बेसिलिस है, स्यूडोमोनास है, बेसिलिस है, बेसिलिस है, और दूसरा कौन सा है, स्यूडोमोनास है। कौन सा है, स्यूडोमोनास है। तो बेसिलिस और स्यूडोमोनास इस ब्रेड को क्या कर रहा है, एरोबिक बैक्टीरिया है जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में यहां पर ब्रेड के ऊपर क्या कर रहे हैं, ग्रोथ कर रहे हैं और यहां से एक, एक इलेक्ट्रॉन को रिमूव कर रहे हैं। तो यहां पर रेडॉक्स अभिक्रिया का जो मान है, यानी कि रेडॉक्स को किससे दर्शाते हैं, ईएन से दर्शाते हैं, यानी कि ईएन से दर्शाते हैं। इसको किससे दर्शाते हैं, ईएन से दर्शाते हैं। इसको किससे, तो ईएन का मान क्या हो गया, पॉजिटिव हो गया, यानी कि क्या हो गया, पॉजिटिव हो गया। क्या हो गया, पॉजिटिव हो गया। दूसरी कंडीशन में मैं बात करूं, अब इसका प्रोटेक्शन करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको बचाने के लिए, किससे बचाने के लिए, स्यूडोमोनास और बेसिलिस बैक्टीरिया से बचाने के लिए या तो इसको रेफ्रिजरेटर में रख दो। तो रेफ्रिजरेटर में रखोगे तो वहां पर ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, और ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो वहां पर इसकी ग्रोथ नहीं होगी। नहीं इसको वैक्यूम या प्लास्टिक के माध्यम से इस ब्रेड को क्या कर दो, एक ऐसी एनारोबिक कंडीशन में रख दो जहां पर वायु का प्रेजेंस नहीं हो, तो इसे से बचाया जा सकता है किससे, बेसिलिस से और स्यूडोमोनास से। अब हम बात करें जिनमें अपचयन, अब देखो ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जिनमें क्या होता है, अब ऑक्सीजन नहीं है, यहां पर तो मैंने खुली अवस्था में रख दिया, इसी को मैंने बंद अवस्था में रख दिया, तो वहां पर ऑक्सीजन का ऐड नहीं होगा और क्या होगा, अपचयन होगा। क्या होगा, और अपचयन होगा। तो वहां पर अवायवीय बैक्टीरिया जो है, कौन से बैक्टीरिया हैं, अवायवीय बैक्टीरिया, जैसे अवायवीय बैक्टीरिया जो हैं, अवायवीय बैक्टीरिया जैसे कोलेस्ट्रीम हो गया, कौन सा हो गया, कोलेस्ट्रीम हो गया।
कोलेस्ट्रियम हो गया। ये बैक्टीरिया क्या है, एनारोबिक बैक्टीरिया है, और ये क्या करेगा ब्रेड के ऊपर O2 की अनुपस्थिति में, O2 क्या रहेगी, O2 क्या रहेगी, एब्सेंट, और ऐसी स्थिति में इस पर ग्रोथ करेगा, इसलिए एनारोबिक बैक्टीरिया हो गया। तो यहां पर क्या हो रहा है, अपचयन हो रहा है। क्या हो रहा है, अपचयन हो रहा है। अपचयन में हमेशा EN का वैल्यू जो होती है, EN की वैल्यू क्या होती है, नेगेटिव होती है। क्या होती है, नेगेटिव। यानी कि एरोबिक बैक्टीरिया, एनारोबिक बैक्टीरिया एक वायु की प्रेजेंस में ऑक्सीडेशन कर रहा है, एक वायु की एब्सेंट में अपचयन कर रहा है। तो ऑक्सीडेशन और अपचयन दोनों क्रिया के माध्यम से, अभिक्रिया के माध्यम से भी ये इफेक्ट करता है, उसके केमिकल कंपोजिशन पर डिपेंड करता है, भोजन की केमिकल कंपोजिशन पर डिपेंड करता है कि रेडॉक्स अभिक्रिया अपचयन होगा या ऑक्सीडेशन होगा। तो ऐसी कंडीशन में यदि O2 add, ऑक्सीजन का ऐड होना वो तो ऑक्सीडेशन कहलाएगा, और ऑक्सीजन ऐड नहीं हो रही है वहां पर इलेक्ट्रॉन ऐड हो रहा है। क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन ऐड हो रहा है, और यहां से ऑक्सीजन रिमूव हो रही है, तो वहां पर यह जो घटना हो गई अपचयन हो गई। हमेशा उन बैक्टीरिया का ईएन मान क्या होता है, नेगेटिव होता है। क्या होता है रे, नेगेटिव होता है। और जो बैक्टीरिया ऑक्सीजन ऐड करते हैं वहां से इलेक्ट्रॉन निकलता है और वहां पर इलेक्ट्रॉन जुड़ रहा है, ऑक्सीजन रिमूव हो रहा है। यहां तो ऑक्सीजन क्या हो रहा है, रिमूव, O2 क्या हो रहा है, रिमूव, और यहां पर इलेक्ट्रॉन क्या हो रहा है, ऐड, इलेक्ट्रॉन क्या हो रहा है, ऐड, ठीक है, ऐड हो रहा है और रिमूव हो रहा है, तो ये तो क्या हो गया, अपचयन। लेकिन यहां ऑक्सीजन ऐड हो रहा है और इलेक्ट्रॉन रिमूव हो रहा है, तो यहां पर ईएन वैल्यू इन ऐसे बैक्टीरिया जैसे कि बेसिलिस और स्यूडोमोनास, वो हमेशा ईएन वैल्यू क्या होगा, पॉजिटिव, इसकी ईएन वैल्यू क्या हो गई, नेगेटिव। तो इस तरीके से मैंने आपको दो फैक्टर के बारे में बताया कि दो कौन कौन से फैक्टर हैं। अब हम बात करेंगे अवेलेबल वाटर, पोषक तत्व और टेम्परेचर कौन से हैं, जो अगली 30 मिनट की क्लास में हम क्या करेंगे, कंप्लीट करेंगे। दो फैक्टर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, इसके हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी हल करेंगे शानदार जबरदस्त तरीके के। बहुत बहुत धन्यवाद।